Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ट्वेंटी फर्स्ट मई के लिए बेस्ट फाइव Intraday Trading के Stocks की लिस्ट, जिनके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आपको एंट्री कहां पे करनी है, टारगेट क्या लगा के रखना है और स्टॉप लॉस क्या बनेगा। मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूं, तो आपको खुद से रिसर्च करनी है और फिर ही आपको किसी प्रकार का ट्रेड है वो प्लान करना है। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट भी मिलती है। साथ में आप हमसे अपने ट्रेड के बारे में डिस्कस कर सकते हो, कोई सवाल है तो वो भी आप हमसे पूछ सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आपको यहाँ पे stock market में किस तरीके से काम करना है और आपको यहाँ पे करियर बनाना है, एक अच्छे तरीके से काम करना है, तो आपको सीखना बहुत जरूरी है। और आपको सिखाने के लिए हमने यहाँ पे stock market के अंदर आ, किस तरीके से काम करते हैं वो बेसिक से लेकर के एडवांस तक हम सिखाने वाले हैं। टोटल टू कोर्सेज हैं और दोनों कोर्सेज का न्यू बैच है वो ट्वेंटी फोर्थ मई से शुरू होने वाला है, तो जाकर के ज्वाइन कीजिए। बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे आपको हर एक चीज बेसिक से एडवांस तक सिखाई जाएगी और यहाँ पे सीखने के बाद में फिर आपको दूसरी जगह जाकर के सीखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो जाकर के कोर्स को ज्वाइन कीजिए। और ज्वाइन करने के लिए हमें Contact Number दिया गया है हमारा, वहां पे आप कांटेक्ट भी कर सकते हो, या फिर आप जो आपसे डिटेल मांगी जा रही है वो हमें हमारे व्हाट्सएप नंबर के ऊपर सेंड कीजिए। साथ में जो पेमेंट करोगे आप तो इस यूपीआई आईडी पे या फिर इस क्यूआर कोड के ऊपर या फिर पेमेंट जो ये ये अकाउंट डिटेल है इसके ऊपर भी आप कर सकते हो। तो आप पेमेंट करके हमें स्क्रीनशॉट सेंड करोगे तो आपका एनरोलमेंट हो जाएगा। तो ये हो गई आपकी हम जो कोर्स से रिलेटेड इंफॉर्मेशन। अब हम चलते हैं जो Intraday के Stocks हैं उनके ऊपर। तो जो सबसे पहले नंबर का स्टॉक हमने चुना है वो है वेरोक इंजीनियरिंग, ठीक है। अब वेरोक इंजीनियरिंग के अंदर आप देख सकते हो कि यहाँ पे आप देखोगे कि ये इस वाली ट्रेंड लाइन को रेजिस्टेंस दे रहा था और यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे ये वाली जो लाइन है काफी अच्छी एक लाइन है, तो यहाँ पे पहले इसको रेजिस्टेंस मिला, उसके बाद में ऊपर से जब नीचे आया तो इसको सपोर्ट दिया। जब ये यहाँ पे ब्रेकडाउन दे रहा था तब यहाँ पे कंफ्यूजन हो गया, ना इसको ब्रेकडाउन दिया है अच्छे से ना इसको रेजिस्टेंस दिया है, तो वो छोड़ दिए, को, कोई बात नहीं है। लेकिन आप देखोगे कि कल भी इसके अंदर अच्छी मूवमेंट आई थी और आज यहाँ पे आप देखोगे कि इसके अंदर एक मूवमेंट आई थी। लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो सैटरडे को इसके अंदर काम हुआ है, ठीक है, तो सैटरडे को इसमें काम हुआ है तो मार्केट के अंदर फाइव परसेंट का ही सर्किट लिमिट था, क्योंकि डीआरएस जो साइट है उसका टेस्टिंग हो रहा था, तो फाइव परसेंट का सर्किट लग करके ये रुक गया। और ये फाइव परसेंट का ही क्यों लगा तो मैंने आपको रीजन बताया, लेकिन इसके अंदर और भी काफी अच्छी मूवमेंट आने वाली है और इसकी वजह है इसके जो रिजल्ट्स हैं, ठीक है, क्यू फोर के जो रिजल्ट्स हैं काफी अच्छे रिजल्ट्स आए हैं, तो इसके अंदर तेजी है वो बनने वाली है और भी। तो Intraday के लिए आप इसको ले सकते हो। लेने का जो लेवल है फाइव नाइंटी सेवन का है और जो यहाँ पे टारगेट है फाइव जीरो फाइव पहला टारगेट, फाइव हंड्रेड इलेवन सेकंड टारगेट और स्टॉप लॉस फाइव नाइंटी थ्री का आपको लगा के रखना है। तो ये हमारा फर्स्ट नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो यहाँ पे सेकंड नंबर का स्टॉक है वो है कोचिन शिपयार्ड। तो जो भी शिपिंग कंपनीज हैं, ठीक है, और डिफेंस से रिलेटेड कंपनी है, उनके अंदर काफी अच्छी मूवमेंट आ रही है। यहाँ पे आप देखोगे कि ये वाला जो स्विंग था उसको इसने यहाँ पे निकाल दिया है और कंटिन्यूसली दो दिन तक इसके अंदर तेजी भी आई है और लगभग इसके अंदर भी फाइव परसेंट का सर्किट था तो वो लग चुका था। तो यहाँ पे फिर से इसके अंदर तेजी आपको देखने को मिलने वाली है। तो यहाँ पे 1486 के ऊपर निकलता है तो आपको एंट्री करनी चाहिए। यहाँ पे जो पहला टारगेट होगा 1500 का होगा, जो सेकंड टारगेट बनेगा 1515 का बनने वाला है। स्टॉप लॉस यहाँ पे आपको 1472 का लगा के रखना है। तो ये हमारा यहाँ पे सेकंड नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो यहाँ पे थर्ड नंबर का स्टॉक है वो है आईओबी, इंडियन ओवरसीज बैंक। अब इंडियन ओवरसीज बैंक के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे ये काफी अच्छी चाल आई थी, उसके बाद भी इसने करेक्शन की है और करेक्शन के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे ये वाली जो ट्रेंड लाइन है इसको ये रेजिस्टेंस के जैसे ले रहा है। अभी यहाँ पे आप देखोगे कि इसने यहाँ से सपोर्ट लेकर के अपर साइड में निकलना शुरू किया है, तो ट्रेंड लाइन तक ये जा सकता है। तो यहाँ पे भी Intraday के अंदर 65 के ऊपर आप बाइंग कर सकते हो और जो टारगेट है 66, पहला टारगेट 66.5 या फिर 67 हमारा टारगेट होगा सेकंड टारगेट, और स्टॉप लॉस 64.5 का लगा के रखना है। तो ये हमारा यहाँ पे थर्ड नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो यहाँ पे फोर्थ नंबर का स्टॉक है वो है राइट्स। अब राइट्स की बात कर लेते हैं तो राइट्स के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे काफी अच्छी तेजी हुई थी, उसके बाद में इसने करेक्शन की है और यहाँ पे आप देखोगे कि करेक्शन के बाद में इसने एक यहाँ पे बेस बिल्डिंग की है और ये एक चार्ट पैटर्न था, इसको यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है। तो यहाँ पे इसके अंदर फिर से तेजी आपको देखने को मिल सकती है। सेवन सेवेंटी, सेवन ट्वेंटी ये यहाँ पे एंट्री लेवल होगा, 727 पहला टारगेट, 732 सेकंड टारगेट और स्टॉप लॉस 713 का लगा के रखना है। तो ये हमारा फोर्थ नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो लास्ट नंबर का स्टॉक है वो है हमारा श्याम मेटालिक्स। अब श्याम मेटालिक्स के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे एक काफी अच्छी पहले चाल आई थी, उसके बाद में यहाँ पे इसने कंसोलिडेशन किया, उसका ब्रेकआउट दिया, यहाँ पे फिर से एक चाल के बाद में एक कंसोलिडेशन हुआ है और यहाँ पे आप देखोगे कि इस वाली ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो चुका है यहाँ पे। तो फिर से इसके अंदर एक तेजी आपको देखने को मिल सकती है। 647 का एंट्री लेवल होगा, 664 पहला सॉरी 654 पहला टारगेट बनेगा, 660 ये सेकंड टारगेट बनेगा और स्टॉप लॉस आपको 640 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमने यहाँ पे बेस्ट फाइव Intraday Trading के Stocks की लिस्ट है वो डिस्कस कर ली है। एंट्री पॉइंट, टारगेट पॉइंट और स्टॉप लॉस क्या लगा के रखना है, सभी चीजें मैंने आपको बताई हैं। तो आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.